मेश राशी, इस समय अपने स्वास्ति का ध्यान आपको बनाए रखना है, बेवजह का मानसिक तनाव रह सकता है, वाद विवाद से बचाव करियेगा, शनी मंत्र का अगर जब करें, तो आपका दिन कुछ हद तक बेहतर होगा, शुबरंग होगा गुलाबी, और भाग्य का मीतर आपको नंबर दे रहा है, शाट प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा, व्रिशब राशी तनाव कम होता जाएगा, धन लाब के योग बन रहे हैं, नए काम में आपको सफलता मिलेगी, किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा, शुबरंग होगा नारंगी, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, मिथुन राशी धन लाब के योग हैं, पारिवारिक समस्या हल होगी, काम बढ़ा रहेगा, काम की अधिक्ता रहेगी, खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा, शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, 65 प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा, करकराशी, तमाम रुके हुए काम इस समय आपके पूरे होंगे, काम की रुकावट दूर होगी, उपहार सम्मान का लाब मिलेगा, धन की स्थिती में सुधार होगा, पीपल के व्रिक्ष में अगर जल अर्पित कर दें, तो आपका दिन और अच्छा होगा, शुबरंग होगा नीला, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, सिंग राशी वाहन सावधानी से चलाएंगे, पारिवारिक मामलों में शान्ती रखें, संतान पक्ष का सहयोग प्राप्त होगा, शनी मंत्र का अगर जब कर लें, तो दिन के मुश्किलें कम हो जाएंगी, शुबरंग होगा आसमानी, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा, कन्याराशी, करियर में आपके लाब होगा, पारिवारिक चिन्ताएं आपकी दूर होंगी, काम की अधिकता से छुटकारा मिलेगा, पीपल के व्रिक्ष में अगर जल अर्पित कर दें, तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा, शुबरंग होगा पीला, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। तुला राशी, इस समय आपकी दौर भाग बहुत ज्यादा दिखाई दे रही है, धन लाब के योग बन रहे हैं, परिवार में मंगल कारिय हो सकता है, किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा, शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा लाल, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, अस्सी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है, व्रिश्चिक राशी, स्वास्थ की स्थिती में सुधार होगा, करियर में लाब के योग बन रहे हैं, रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा, खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा, शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा क्रीम, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, नब्बे प्रतिशत सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। धनुराशी व्यर्थ की चिन्ता हो सकती है, महत्वपूर्ण काम आपका रुक सकता है, किसी बड़े की सलाह से जीवन में सुधार होगा, शनी मंत्र का अगर जब कर लें, तो आपका दिन कुछ हद तक बेहतर होगा, शुबरंग होगा हरा, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, साथ प्रतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा। मकर राशी, धन लाब के योग आपके लिए फिलहाल बन रहे हैं, धन की प्राप्ती होगी, कोई शुब सूचना आपको प्राप्त होगी, करियर में सफलता मिलेगी, किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा। शुबरंग होगा सफेद, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। कुम्भराशी स्वास्ते में सुधार होगा, धन की स्थिती उत्तम रहेगी, करियर में कोई बड़ा बदलाव हो सकता है, खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा। शुबरंग होगा लाल, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मीन राशी, करियर की बाधाएं दूर होंगी, संपत्ति लाब के योग बन रहे हैं, परिवार में शुबकारिय होंगे, पीपल के व्रिख्ष में अगर जल अर्पित कर दें, तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा, शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा हरा, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है, पच्छत्तर प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है, एस्ट्रो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब, डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक आप और चिटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से,